एक छोटे से गाव में रोहन नाम का एक बच्चा रहता था। ये गाव बहुत ही सुन्दर और शांत था जहां लोग एक दूसरे की मदद करते थे और मिल जुल कर रहते थे। रोहन बहुत ही होश्यार और महनती था। वह हमेशा अपने स्कूल के काम में ध्यान लगाता था और अपने अध्यापकों का प्रिय चात्र था। लेकिन उसके घर में बिजली नहीं थी। रात होते ही घर में अंधेरा चा जाता था। जिससे पढ़ाई करना मुश्किल हो जा था। वह रात को मिट्टी के दिये की रोश्नी में पढ़ाई करता था। दिये की मध्धम रोश्नी में भी उसकी लगन और महनत कम नहीं होती थी। उसकी आँखों में एक सपना था कि वह एक दिन बड़ा वैग्यानिक बने और अपने गाव की मदद करे। वह चाहता था क कि उसके गाव में भी बिजली आए और सभी बच्चों को पढ़ाई करने का अच्छा मौका मिले। रोशन की प्रेरणा उसकी दादी की कहानियां थी। दादी उसे महान वैग्यानिकों और उनके आविशकारों की कहानियां सुनाती थी। इन कहानियों ने रोशन के मन में विज्ञान के प्रती गहरी रुची पैदा की। रोशन के स्कूल में विज्ञान की प्रयोगशाला नहीं थी। लेकिन रोशन ने हार नहीं मानी। उसने अपने घर में ही छोटे-छोटे प्रयोग करने शुरू कर दिये। वह गाव के कबार से चीजें इकठा करता और उन सालों बाद रोहन ने अपने गाव में ही नहीं बलकि पूरे जिले में अपनी पहचान बनाई। उसने एक बड़ी विज्ञान प्रतियोगिता में भाग लिया जहां उसने अपने अनोखे विचारों और प्रयोगों को प्रस्तुत किया। अपनी मेहनत और ग्यान से उसने पहला स्थान प्राप्त किया, जिससे उसके परिवार और गाव का नाम रोशन हुआ। इस सफलता ने उसे एक प्रतिष्ठित विश्व विद्याले में पढ़ाई करने का मौका दिलाया, जहां उसने और भी गहराई से विज्ञान की पढ़ाई की। वहां उसने एक ऐसा उ पकरन लगाया और अब गाव के सभी घरों में रोशनी आ गई। गाव के लोग बहुत खुश हुए और रोहन की तारीफ करने लगे। रोहन ने सभी को बताया कि यह सब उसकी मेहनत और शिक्षा का परिणाम है। रोहन अब गाव के बच्चों को पढ़ाई के लिए प्रे रोहन के प्रयासों से बच्चों में आत्म विश्वास बढ़ा है और वे अपने भविश्य के प्रती अधिक जागरूख हो गए हैं। गाव के बच्चे अब रोहन को अपना आदर्श मानते हैं। वे उसकी मेहनत और समर्पन से प्रेरित होकर अपने सपनों को साकार करने क कोशिश कर रहे हैं और उसकी तरह बनने का सपना देखते हैं। रोहन ने न केवल बच्चों को शिक्षा का महत्व समझाया है बलकि उन्हें यह भी सिखाया है कि मेहनत और लगन से कुछ भी हासिल किया जा सकता है। शिक्षा की शक्ती असीमित है। चाहे कितनी भी कठिना या आएं हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए और हमेशा अपने सपनों की ओर बढ़ते रहना चाहिए। शिक्षा ही वह रोश्नी है जो हमारे जीवन को उजवल बनाती है।